ज्योग्राफी का एक बहुत बड़ा टॉपिक है जिसको बोलते हैं दक्षिण का पठार, और इस दक्षिण के पठार से, दक्षिण के पठार से बहुत सारे प्रश्न बनते हैं और हमारे भारत में किस हिसाब से ये फैला हुआ है उसको देखेंगे। दक्षिण के पठार को इंग्लिश में बोला जाता है DECCAN PLATEAU. क्या बोला जाता है? DECCAN PLATEAU बोला जाता है। दक्षिण का पठार जिसको इंग्लिश में बोला जाता है DECCAN PLATEAU. तो सबसे पहले आप लोगों को ये समझ, आप लोगों को ये समझना है कि हम दक्षिण का पठार या DECCAN PLATEAU ये तो बोल रहे हैं, लेकिन ये जो शब्द है पठार, ये जो शब्द है पठार, आखिरकार इसका मतलब क्या है? ठीक है, एक चोटी और एक पठार में क्या फर्क होता है? एक चोटी और एक पठार में क्या फर्क होता है, जरा अभी आप देखिएगा इसमें। देखिए, एक तरफ मैं चोटी, चोटी बनाऊंगा और एक तरफ मैं पठार बनाऊंगा, एक तरफ मैं चोटी बनाऊंगा और एक तरफ मैं पठार बनाऊंगा। देखिए, कोई भी पर्वत, कोई भी पर्वत मान लीजिए उसकी आकृति ऐसी है। देखिए, पहाड़ इसी तरीके से होते हैं, ऊपर से कॉनिकल होते हैं, ऊपर से कॉनिकल होते हैं। कॉनिकल का मतलब ये इस तरह का शेप होता है, और जैसे जैसे नीचे चलते जाते हैं उसका फुट हिल, फुट हिल मतलब तलहटी बढ़ती चली जाती है, है ना। इसको बोलेंगे हम क्या? चोटी। इसको हम क्या बोलेंगे? चोटी, या फिर इसको क्या बोलेंगे हम? पर्वत। क्यों? क्योंकि यह जमीन से लेकर ऊपर तक इसकी कुछ ऊंचाई है और जैसे जैसे यह ऊपर जाता जा रहा है इसके ऊपर का जो सरफेस है वो कम होता जा रहा है, यानी एक कोन बना रहा है। क्या बना रहा है? कोन बना रहा है। इसका जो उ-, क्षेत्रफल है वो धीरे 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 ऊपर कम होता जा रहा है। तो इसको हम क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे क्या? पर्वत, या फिर क्या बोलेंगे? चोटी। जैसे माउंट एवरेस्ट, जैसे माउंट एवरेस्ट, माउंट एवरेस्ट भी एक चोटी है, जैसे नामचा बरुआ, जैसे त्रिशूल, जैसे नंदा देवी, जैसे आपका, आ, केटू, ये चीज है। इसी पहाड़ में से अगर इतना पोर्शन कट कर दिया जाए तो क्या ये कुछ ऐसे दिखेगा? ऐसे। अगर इसी पहाड़ में से इतना पोर्शन कट कर दिया जाए तो ये कुछ ऐसे दिखेगा। यानी पर्वत की अगर चोटी काट दी जाए या पर्वत की चोटी किसी तरीके से समतल हो जाए तो यही चीज क्या कहलाता है? पठार। इसको हम क्या बोलते हैं? टेबल टॉप भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Table top. इसको हम क्या बोलते हैं? पठार। और इसी को क्या बोलते हैं? Table top. मतलब जो मुख्य जमीन है, जो मुख्य जमीन है, मुख्य जमीन से थोड़ा सा ही ऊपर या ऊंचाई में जो समतल जगह होती है वही क्या कहलाता है? पठार। वही क्या कहलाता है? पठार। पठार बनने की बहुत सारी क्रियाएं होती हैं, लेकिन सबसे पहले आपको यह समझना होगा कि देखो, जो पर्वत अंत तक ऊपर तक जाता है और एक चोटी का निर्माण करता है या एक कॉनिकल शेप बनाता है उसको हम पर्वत बोलते हैं, पहाड़ बोलते हैं। लेकिन अगर उसी पहाड़ का क्षरण हो गया, क्षरण हो गया, वह अपरदन हो गया और ऊपर से वह समतल हो गया, तो उसको पठार बोलेंगे, या इंग्लिश में क्या बोलेंगे, टेबल टॉप। या फिर इंग्लिश में एक और चीज बोलते हैं, क्या बोलते हैं, प्लेटू। क्या बोलते हैं, प्लेटू। अभी आपने देखा होगा कि जो ये विंध्याचल श्रेणी है, विंध्याचल श्रेणी का ये चित्रकूट, चित्रकूट का देवांगना घाटी है, देवांगना घाटी में जो एयरपोर्ट बन रहा है, जो एयरपोर्ट बन रहा है उसको बोलते हैं टेबल टॉप एयरपोर्ट। क्या बोलते हैं, टेबल टॉप एयरपोर्ट। अब जरा आप ही जरा सोचिए एक बार कि ऊंचाई में, पहाड़ों की ऊंचाई में जब समतल जगह मिली होगी, समतल जगह मिली होगी तभी तो एयरपोर्ट का निर्माण किया, क्योंकि एयरपोर्ट में जब प्लेन लैंड करता है तो उसको एक बहुत बड़ा रनवे चाहिए और फ्लैट रनवे चाहिए, और रनवे अगर चाहिए तो मतलब समतल जगह, और समतल जगह का मतलब क्या होता है कि कहीं से भी आड़ा तिरछा नहीं। तो इसी यही कारण है कि हमारे चित्रकूट के एयरपोर्ट को क्या बोला जाता है, टेबल टॉप एयरपोर्ट। आपने सुर्खियों में देखा होगा या न्यूज में देखा होगा, सुर्खियों में देखा होगा या न्यूज में देखा होगा, कभी भी अगर चित्रकूट का एयरपोर्ट का नाम लेते हैं तो वहां पर टेबल टॉप करते हैं। टेबल टॉप का मतलब है कि यह एयरपोर्ट किसमें बना है, पठार में। यानी जो ये हमारे देवांगना घाटी के पर्वत हैं, देवांगना घाटी के पर्वत हैं, ये पर्वत ना होकर अब क्या हो गए हैं, पठार। यही कारण है कि इसमें, इसमें एयरपोर्ट बनाना संभव हुआ। आप देख, आप देखते हैं जितने भी आर्मी के और पुलिस की तैयारी करने, करने वाले बच्चे होंगे, आप जब देखते हैं तो आप जब दौड़ते होंगे देवांगना घाटी में, ऊपर जब पहुंचते होंगे हाइट में, तो ऊपर एकदम प्लेन है, है ना, ऊपर एकदम प्लेन है, और वहां पर घर बने हैं, वहां पर खेती भी की जाती है, और वहां पे एयरपोर्ट भी बन गया। तो वही होता है क्या, टॉबर, टेबल टॉप। ठीक है, तो आप समझे इसमें पर्वत में, पर्वत में और पर्वत में और पठार में क्या अंतर है। क्लियर है? कई प्रकार से, कई प्रकार से पठारों का निर्माण होता है, कोई एक कारण नहीं है। पठार का निर्माण भूकंप से भी हो सकता है और ज्वालामुखी के उद्गार से भी हो सकता है, दो जमीन के टकराने से भी हो सकता है, दो जमीन के खिसकने से भी हो सकता है और दो जमीन के नीचे धंसने से भी हो सकता है। जैसे मान लीजिए कि कोई बहुत बड़ी जमीन है, जैसे यही जमीन मान लीजिए कि यही जमीन है, जमीन का एक हिस्सा धंस गया, जमीन पहले समतल थी, जमीन का एक हिस्सा नीचे धंस गया और एक जब नीचे हिस्सा धंस जाएगा तो अब अल्टीमेट एक हिस्सा क्या हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा ना। अब वो अगर एक हिस्सा धंस गया है तो अगला हिस्सा ऊपर दिखेगा और वह मुख्य जमीन से ऊपर है, लेकिन ऊपर जाने के बाद कैसा है, समतल, तो क्या कहलाएगा, पठार कहलाएगा। क्लियर है? इसी को बोलते हैं पठार। तो हमारे एग्जाम में दो बड़े क्वेश्चन, बहुत बड़े क्वेश्चन पूछे जाते हैं, दो बहुत बड़े क्वेश्चन पूछे जाते हैं पठार को लेकर कि विश्व का सबसे बड़ा पठार, ठीक है, विश्व का सबसे बड़ा पठार, सबसे बड़ा पठार, विश्व का जो सबसे बड़ा पठार है वो कौन सा पठार है, तिब्बत का पठार है। कौन सा पठार है? तिब्बत का पठार है। विश्व का जो सबसे बड़ा पठार है वो कौन सा है? तिब्बत का पठार है। कई बार पूछा गया है एग्जाम में, कई बार पूछा गया है, तिब्बत का पठार है। ठीक है, अब आप सब लोग मैप में जानते हो, जब भी मैं आप, मैं आप लोगों को मैप दिखाता हूं तो आप लोग जानते हो कि मैप का तिब्बत का पठार आखिरकार है कहां, आखिरकार है कहां। तो चलो देखो, मैं एक, मैं एक फोटो लगा देता हूं, एक फोटो आपको दिखा देता हूं तिब्बत का पठार। ठीक है, देखिए बॉयज एंड गर्ल्स, इस मैप में देखने की कोशिश करते हैं। ये हमारे भारत का मैप है, ठीक है, ये हमारे भारत का मैप है। और देखो ये इधर आप देखेंगे हमारे लद्दाख क्षेत्र से, लद्दाख क्षेत्र से हिमाचल प्रदेश से, फिर ये नेपाल की बाउंड्री बनाते हुए इधर भूटान से और इधर अरुणाचल प्रदेश से, ये जो पूरा क्षेत्र है यही क्या है? तिब्बत का पठार। ध्यान दीजिएगा, ये जो पूरा का पूरा क्षेत्र है, ये जो पूरा का पूरा क्षेत्र है कि ये यहां से बाउंड्री से लेकर और नेपाल के उधर, ये पूरा का पूरा क्या है बताइए? तिब्बत का पठार। और ये किस, अ, कैसी चट्टान से बना हुआ है? ग्रेनाइटिक चट्टान से बना हुआ है। ये पूरा का पूरा तिब्बत का पठार ग्रेनाइटिक चट्टान से बना हुआ है। ग्रेनाइटिक चट्टान, चट्टान बड़ी मजबूत चट्टान होती है जिसको आसानी से तोड़ा नहीं जा सकता। और आपको बता दें ये ऊंचाई में है, ये इतना बड़ा क्षेत्र क्या है? ऊंचाई में है। हालांकि इसमें बहुत सारे पर्वत तो हैं, लेकिन इसका क्षेत्रफल इतना ज्यादा है कि यहाँ पे छोटे-छोटे ऐसे पर्वत पाए जाते हैं, छोटे-छोटे पर्वत पाए जाते हैं जो इस तिब्बत के पठार के हिसाब से बहुत छोटे हैं, और समतल एरिया पाया जाता है, और ये समतल एरिया ऊंचाई में है। और यहाँ पर इतनी ज्यादा ऊंचाई है, इतनी ज्यादा इस तिब्बत के पठार की इतनी ज्यादा ऊंचाई है। और अभी हमने कुछ दिन पहले पढ़ा था कि जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती चली जाती है वैसे वैसे तापमान में गिरावट आती है, वैसे वैसे तापमान में गिरावट आती है। तो आपको बता दें ये पूरा का पूरा तिब्बत क्षेत्र बर्फीला क्षेत्र है और हिमाच्छादित क्षेत्र है। यहाँ पर बारह महीने बर्फ जमी रहती है। अब पठार में बारह महीने बर्फ जमी है तो इसका यही कारण है कि ये जो पठार है ये किसमें है? ऊंचाई में है। और ये इतना ज्यादा ऊंचाई में है, इतना ज्यादा ऊंचाई में है और ऊंचाई में बना हुआ समतल क्षेत्र है, इसीलिए इसको बोलते हैं विश्व का सबसे बड़ा पठार तिब्बत का पठार। ठीक है, और क-, अगर कोई आपसे पूछ ले कि भाई तिब्बत का पठार विश्व का, चलो मानते हैं दक्षिण का पठार भी है, मालवा का पठार भी है, मैक्सिको का पठार भी है, और चाइना में भी कई सारे पठार हैं, लेकिन ये बारह महीने हिमाच्छादित क्यों रहता है? और हिमाच्छादित होने की वजह से इसमें से कई हिमालयी नदियां भारत में आती हैं, म्यांमार में जाती हैं और इधर लद्दाख क्षेत्र में आती हैं, उधर कुनलुन पर्वत में जाती हैं। ऐसा कारण क्या है? तो आप वहां बताइएगा कि इनका हिमाच्छादित होने का कारण यह पठार सबसे ज्यादा ऊंचाई में है और ऊंचाई जैसे जैसे बढ़ती है तापमान में कमी आती है, और इतना ज्यादा तापमान में कमी हो गया कि ऊपर के जो बादल हैं, बादल का संघनन बहुत ज्यादा हुआ और वो डायरेक्टली गैस से क्या बन गया, बर्फ बन गया। और जब बर्फ बनती है तो उसका द्रव्यमान बढ़ता है और बढ़ने की वजह से वह नीचे गिरती है, क्योंकि गुरुत्वाकर्षण बल है नौ दशमलव नौ दशमलव आठ एक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर की रफ्तार से वह नीचे गिरते हैं। नतीजा जो वहां का पठार है वहां पर बारिश ना होकर बर्फबारी होती है और अत्यधिक बर्फबारी होती है, रोज बर्फबारी होती है, जिसके कारण वहां से बारहमासी नदियों का उद्गम होता है। जैसे आपका सांगपो नदी जिसको ब्रह्मपुत्र नदी बोलते हैं, सतलज नदी और सिंधु नदी। क्लियर है? आए समझ में? इसी के उत्तर पश्चिम में जाएंगे तो एक और पठार है, इसी के उत्तर पश्चिम में जाएंगे तो एक और पठार है। देखो ये जो हमारा भारत है, भारत से और उत्तर की ओर ये यहां पर, यहां पर आप आएंगे तो यहां पर इसको बोला जाता है पामीर की गांठ। क्या बोला जाता है? पामीर की गांठ, पामीर की गांठ। अच्छा, इसको गांठ क्यों बोलते हैं, पामीर की गांठ क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये एक ऐसा क्षेत्र है जिसके चारों तरफ, चारों दिशाओं में पर्वत श्रृंखलाएं गई हुई है। यानी एक ऐसा ऊपर से देखने में ऐसा प्रतीत होता है कि अलग-अलग दिशाओं से पर्वत श्रृंखला आके एक जगह मिल गई है। अच्छा, गांठ क्यों बोला गया है? गांठ इसलिए बोला गया है क्योंकि आपने देखा होगा जब कभी आप गांठ लगाते हो, किसी भी रस्सी को गांठ लगाते हो, तो जो गांठ होती है वो एक जगह होती है और उसके अलग-अलग दिशा में रस्सियां होती हैं। होता है कि नहीं होता ऐसा? और बीच में गांठ लगी होती है। अरे जैसे अभी कभी आपने राखी बांधा होगा तो राखी बांधा होगा, जब उसको निकाला होगा तो गांठ बंधी रहती है, नहीं खुलती है, तो आप उसको कैंची से काट देते हो, तो कैंची से काटने के बाद बीच में गांठ लगी रहती है और अलग अलग जगह उसके फुचके होते हैं, होते हैं कि नहीं होते? तो सेम ऐसा ही है हमारे भारत के उत्तर पूर्व में जाने में, पश्चिम उत्तर पश्चिम में ये पामीर का पठार है और इस पामीर के पठार में अलग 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 दिशा में यहाँ पर पर्वत गए हैं। जैसे ये भारत से, ये पामीर के पठार से इधर चाइना की तरफ कुनलुन पर्वत, इधर ऊपर तियानशान पर्वत, ये इधर हिमालय, महान हिमालय पर्वत, यहाँ पर सुलेमान पर्वत पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में हिंदू कुश पर्वत। और ये इतनी ज्यादा ऊंचाई में है, इतनी ज्यादा ऊंचाई में है, ऊंचाई होने के बाद, ऊंचाई होने के बाद ऊपर यह समतल हो गया है, ऊंचाई होने के बाद ऊपर यह समतल हो गया है, इसीलिए इसको विश्व की छत कहा जाता है। क्या कहा जाता है? विश्व की छत कहा जाता है।
लेकिन विश्व का जो सबसे बड़ा पठार है वो कहां पे है? तिब्बत का पठार। अभी ध्यान दीजिएगा, दो कैटेगरी में ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अभी तक आपको बता दें पामीर में इतने क्वेश्चन नहीं बनते थे, अभी तक तिब्बत में ही क्वेश्चन बनते थे। आज से दस साल पहले तिब्बत में ही प्रश्न बनते थे, तिब्बत में ही प्रश्न बनते थे। और तिब्बत ऊंचाई में भी है और तिब्बत का क्षेत्रफल भी बड़ा है, लेकिन तिब्बत की ऊंचाई पामीर की ऊंचाई से क्या है? कम है। यही कारण है कि पामीर की गांठ या पामीर के पठार को विश्व का क्या बोला जाता है? छत बोला जाता है, है ना भाई। छत क्या होती है? छत ही तो है। छत ऊपर से क्या है? प्लेन है ना। छत ऊपर से क्या है? प्लेन है। अच्छा, हम गांव में जो अपने घर बनाते हैं तो ऐसे करके बनाते हैं ना, ऐसे करके, है ना। यहाँ पे खपरा लगा देते हैं, खपरेल वाला घर बनाते हैं, तो क्या इसको छत बोलेंगे क्या हम? नहीं, इसको छप्पर बोलेंगे, छप्पर बोलेंगे ना इसको। इसीलिए हम पामीर को क्या बोलते हैं? विश्व की छत बोलते हैं। और पामीर, एक बार प्रश्न भी आया था कि पामीर की गांठ क्यों बोलते हैं इसे, तो गांठ इसलिए बोलते हैं क्योंकि एक जगह है जो समतल है और उससे अलग अलग दिशा में क्या गए हुए हैं? पर्वत श्रेणियां गई हुई हैं, इसीलिए इसको पामीर की गांठ बोलते हैं, ठीक है। या फिर आप बोल सकते हो कि अलग अलग दिशा से पर्वत श्रृंखला, कैसी मोड़दार पर्वत श्रृंखला आके एक जगह मिल गई है, है ना, ये चीज है। तो दो तरीके के क्वेश्चन देखा आपने। विश्व का सबसे बड़ा पठार क्या है? तिब्बत का पठार। ठंडा होने का कारण क्या है? अत्यधिक ऊंचाई। और इसके कारण क्या हुआ? बर्फबारी। बर्फबारी से क्या हुआ? बारहमासी नदियां। कुछ बारहमासी नदियों का नाम बताएंगे तो तीन नाम तो हमेशा ले लीजिएगा। कौन कौन सा? ब्रह्मपुत्र नदी जिसको तिब्बत में सांगपो बोलते हैं, और कौन सी? सतलुज नदी, और कौन सी? सिंधु नदी। क्लियर है? ऐसे तो कम से कम ढाई सौ नदियां, ढाई सौ छोटी बड़ी नदियां नेपाल से हमारे भारत में उतरती हैं। जैसे काली नदी जिसको शारदा भी बोला जाता है, घाघरा नदी, गंडक नदी, कोसी नदी, तीस्ता नदी। लेकिन हम सबको थोड़ी पढ़ेंगे, जो इंपॉर्टेंट है उसी को हम पढ़ेंगे, है ना। तो आया समझ में? ये था तिब्बत का पठार, इधर पामीर का पठार। अब इसी भारत में आप थोड़ा सा नीचे और आ जाओगे, अगर थोड़ा सा नीचे और आ जाओगे तो हमारा त्रिकोणीय आकार का त्रिभुज, त्रिभुजाकार का एक और पठार है जिसको हम क्या बोलते हैं? दक्षिण का पठार। अब आप जरा देखो, हमारे भारत की बाउंड्री, बाउंड्री तो ये है ना, ये गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका और ये इधर गोवा से लेकर यहां पर, और ये जो क्षेत्र है, ये जो क्षेत्र जो मैंने अभी बनाया है इस मैप के अंदर, ये क्षेत्र भारत की मुख्य भूमि से उठा हुआ क्षेत्र है। और देखो किस आकार का है, त्रिभुजाकार का है। तो यहीं पर सबसे पहला प्रश्न यहीं पर हमारे एग्जाम में बनता है कि भारत का पठार जो दक्षिण का पठार है वह किस आकार का है? त्रिभुजा आकार का है। क्लियर है? फिर आपने देखा कि जो इसकी बाउंड्री है, ये बाउंड्री, ये जो बाउंड्री बना रहे हैं हम, ये ऐसे करके, अब एक बाउंड्री और देखिए आप, एक बाउंड्री और देखिए, ये हमारे भारत की बाउंड्री है जो अरब सागर से लगती है, इधर हिंद महासागर से, और पश्चिम की ओर जाएंगे तो बंगाल की खाड़ी से लगती है, ये चीज है। अब आप इस भारत की बाउंड्री को देखो और दक्षिण के पठार की बाउंड्री को देखो, आप बताइए सकरा कहां पे है और विस्तार कहां पे है? जो बाउंड्री है वो सकरी कहां है? पश्चिम की ओर ना, ये पश्चिम की ओर देखिए, ये बाउंड्री भारत की बाउंड्री तटीय बाउंड्री है, यहां से क्या है, सागर लगता है, और इसमें थोड़ा सा ही मैदानी क्षेत्र मिलने के बाद ये सीधे उठा हुआ उठा हुआ भाग है, एकदम से उठा हुआ भाग। और यहां पर आप देखेंगे ये हमारा पश्चिमी घाट है, पश्चिमी घाट सॉरी पूर्वी घाट, पूर्वी घाट बंगाल की खाड़ी से लगा हुआ है, तटीय क्षेत्र बना रहा है, और यहां पर ये इतना बड़ा मैदानी क्षेत्र मिल गया और कई लंबा मैदानी क्षेत्र, चौड़ा मैदानी क्षेत्र के बाद हमें ये दक्षिण के पठार की यानी उठी हुई भूमि मिलती है। तो यहां पर एक प्रश्न बना था कि हमारा कौन सा घाट सकरा है, ठीक है, पश्चिमी घाट सकरा है, ठीक है। और यह भी क्वेश्चन बोला पूछा गया था कि हमारा कौन सा घाट या भारत का कौन सा क्षेत्र का विस्तार ज्यादा है, तो वो क्या है, पश्चिमी घाट, सॉरी पूर्वी घाट। आपको बता दें पूर्वी घाट की तुलना में, पूर्वी घाट की तुलना में जो ये पश्चिमी घाट है ये सकरा है, और पश्चिमी घाट की तुलना में पूर्वी घाट क्या है, चौड़ा है। फिर जब हमारा भारत आज से 12 करोड़ वर्ष पहले जब ये तिब्बत के पठार में यहां से टकराया था, टकराने के बाद ये पृष्ठ भाग क्या है, उठा था, और ये नेपाल वाला भाग, बंगाल वाला, बिहार वाला भाग नीचे धंसा था। यही कारण है कि हमारा भारत का पृष्ठ भाग उठा और ये ये इधर नेपाल वाला भाग धंसा। यही कारण है कि हमारे भारत में जो अधिकतर नदियां हैं वह बंगाल की खाड़ी में बहती हैं। और आप देख पा रहे हो कि ये पठारी क्षेत्र है, पठारी क्षेत्र से कई सारी नदियां जाती है बंगाली खाड़ी में, तो उनको एक लंबा समय मिल जाता है मैदानी क्षेत्र में बहने का, और मैदानी क्षेत्र में बहती हैं तो अपने साथ अवसाद इकट्ठा करके जाती हैं, और जो है आगे चल के जहां पर समुद्र में मिलती हैं वहां पर डेल्टा का निर्माण करती हैं। तो अगर आपसे कोई पूछ ले कि पूर्वी घाट की नदियां, पूर्वी घाट की नदियां डेल्टा का निर्माण करती हैं, उसका कारण क्या है, तो आप बता दीजिएगा कि जो हमारा पूर्वी घाट है वह चौड़ा ज्यादा है, नदियों को मैदानी क्षेत्र में बहने का ज्यादा समय मिलता है, जंगल झाड़ ज्यादा मिलते हैं, यही कारण है कि वह अपने साथ अवसाद बहाती है और बंगाल की खाड़ी में जब विलीन हो रही होती है तो वहां पर डेल्टा का निर्माण करती है, और इतना बड़ा डेल्टा का बनाती है कि जो विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है, सुंदरबन का डेल्टा। अब देखो ये तो ऊंचाई है, पश्चिमी घाट में तो हमारे ऊंचाई है, लेकिन यहां पर पड़ गए क्या? भ्रंश, यहां पे पड़ गए भ्रंश। तो कुछ नदियां हमारे भारत में पूर्व से पश्चिम की ओर बहती हैं, लेकिन यह बहते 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 आखिरकार जब खंभात की खाड़ी में गिरती हैं तो ऊंचाई से गिरती है, ऊंचाई से गिरती है। क्यों? क्योंकि ये भाग क्या है? ऊंचा है। तो अब ये भ्रंश से बह रही है। भ्रंश का मतलब जब दो जो धरती थी, धरती के बीच में दरार पड़ गई। अब दरार पड़ गई तो धरती के नीचे अगर आप जाओगे, खोदोगे तो क्या मिलता है आपको? कंकड़, चट्टाने, बड़ी बड़ी चट्टाने, जंगल झाड़ तो मिलेगा नहीं। तो इन नदियों को जंगल झाड़ नहीं मिलता है, नतीजा यह अपने साथ कंकड़ कंकड़ वगैरह बहा के सीधे इस ऊंचाई से खंभात की खाड़ी में गिरा देते हैं। यानी जहां पर यह नदी गिरती होगी वहां पर आपको कोई जंगल झाड़ देखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ क्या देखने को मिलेगा? चट्टाने, बड़ी बड़ी चट्टानों का जमावड़ा होगा, छोटी चट्टाने, बड़ी चट्टाने। और उस चट्टानों ने जहां से नदी गिर रही होगी उस चट्टानों ने क्या है, एक जमावड़ा बना दिया ऐसे करके, चट्टानों के ऊपर चट्टान, और यहाँ पर पानी गिर रहा है। फिर समुद्र का पानी जब यहाँ पे आता होगा तो इन चट्टानों से प्रवेश करता होगा और जो नदी ऊपर गिर रही है उससे टकराता होगा। तो जब ये समुद्र का पानी ऊपर की नदी से टकराता होगा, इसी को बोलते हैं ज्वार नद मुख। क्या बोलते हैं? ज्वार नद मुख। और ये जो पत्थर का जमावड़ा हो गया जिसमें समुद्र का पानी अंदर घुस जा रहा है और बाहर भी आ रहा है, यही बोलते हैं क्या? एस्चुरी। इसे को क्या बोलते हैं? एस्चुरी। यही कारण है कि हमारी दो नदियां एस्चुरी बनाती हैं, नर्मदा और ताप्ती, पश्चिम की ओर बहकर। और जितनी भी नदी पूर्व की ओर बहती हैं वो हमारी क्या बनाती हैं? डेल्टा। क्यों बना रही डेल्टा? क्योंकि उनको बहुत बड़ा मैदानी क्षेत्र मिल जा रहा है बहने के लिए, है ना। आपने देखा होगा, आपने देखा होगा कि यहाँ पर यमुना नदी जब बहती है, जब उफान में आती है, मंदाकिनी नदी को आपने देखा होगा या आसपास की जो भी नदियां आपने देखा होगा, जब बारिश होती है और बारिश होने के बाद उनका रंग चेंज हो जाता है, है ना। नॉर्मल पानी नहीं रहता, गौधुली पानी रहता है। गौधुली का मतलब मटमैला पानी, मटमैला पानी रहता है ना। तो वो जो मटमैला पानी हो गया है उसका आप समझ जाइए कि अपने साथ में वह अवसाद बहा के लेके जा रही है। कहीं ना कहीं मिट्टी को काटा होगा, जंगल झाड़ से पूरा का पूरा धूल मिट्टी कूड़ा करकट अपने साथ बहा के लेके जा रही है। और फिर आपने ये भी देखा, ये भी देखा होगा कि पानी ज्यादा रहता है, है ना, बाढ़ के टाइम में पानी ज्यादा रहता है, मटमैला पानी रहता है। उस मटमैले पानी को अगर आप बोरिंग करके या इंजन लगा के अपने खेतों में डाल दो तो आपके खेत की जो क्षमता होती है, उपजाऊ क्षमता होती है, बढ़ जाएगी, है ना। क्यों? क्योंकि खनिज पदार्थ के कण होते हैं ये खेत में जाते ही। लेकिन इतना रिस्क कौन ले भाई, नदी उफान में है, यहाँ अपनी जान बचाए कि इंजन लगाए, है ना। आपने इसलिए ये भी देखा होगा कि नदियों के इर्द गिर्द जो क्षेत्र होता है, जहां पे जहां पे खेती होती है, वो क्षेत्र बड़ा उपजाऊ होता है, है ना। आपने देखा वो क्षेत्र बड़ा उपजाऊ होता है। और नदियों के इर्द गिर्द ही ककड़ी हो गया, खीरा हो गया, और आपका जैसे वाटरमेलन हो गया, ककड़ी और और क्या बोलते हैं, खरबूजा हो गया, तरबूजा हो गया, ये बहुत ज़्यादा उगाए जाते हैं। क्यों?
क्योंकि नदियों के इर्द गिर्द जो मिट्टी रहती है उसमें थोड़े बहुत बालू के कण भी होते हैं। और आपने देखा होगा कि ये जो खरबूजा है, तरबूजा है, ककड़ी है, खीरा है, इसमें अत्यधिक पानी होता है, है ना। इसीलिए आपको हिदायत दी जाती है गर्मी से बचने के लिए वाटरमेलन का इस्तेमाल कीजिए, ककड़ी खाइए, खीरा खाइए, है ना, ये चीज़ है। तो आपको पता चला कि पठार क्या होता है और पठार किस तरीके से है। अब आपके दिमाग में ये भी आना चाहिए कि सर आप पठार के बारे में तो पढ़ा रहे हो कि पठार तो ऐसा होता है, लेकिन हमारे भारत में तो बहुत सारे पठार हैं, जैसे मालवा का पठार, रीवा का पठार, बुंदेलखंड का पठार और आपका बघेलखंड का पठार। तो आखिरकार इस पठार का निर्माण कैसे हुआ? आखिरकार इस पठार का निर्माण कैसे हुआ? तो वो निर्माण दिखाने के लिए मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूं यहाँ पे, और उस वीडियो को जरा ध्यान से देखिएगा। कोई मुझे टाइम बताएगा कि टाइम क्या हुआ, कितना टाइम हुआ अभी, क्या टाइम हुआ, कितना? दस चालीस, दस छब्बीस। अच्छा, इस वीडियो में आपको एक पठारी क्षेत्र देखने को मिल रहा होगा और इस पठारी क्षेत्र को ये देखिए, जमीन से ऊंचाई वाले क्षेत्र में, जमीन से ऊंचाई वाले ऊंचाई में क्षेत्र में समतल एरिया है, इसी को हम क्या बोलते हैं, पठार बोलते हैं। अच्छा, अगर आपको थोड़े बहुत ऐसे पर्वत भी देखने को मिल जाए तो ये भी हमारे पठारी क्षेत्र में ही आते हैं। क्यों? क्योंकि बहुत लंबे समय से इनका क्या हो गया है, इनका क्षरण हो गया है, बहुत लंबे समय से इनका क्षरण हो गया है। और क्षरण कैसे होता है, कैसे कटते हैं ये पहाड़? तो आपको बता दें ये पहाड़ कटते हैं हवा द्वारा, पानी द्वारा, और आपको बता दें टेम्परेचर द्वारा, बहते हुए पानी द्वारा। जमीन से जैसे ही लावा निकला ऊपर, ऊपर निकलने के बाद वह भूपर्पटी को काटते हुए फैल गया और फैलने के बाद सूख गया और सूखने के बाद मोटी परत बन गई। सूखने के बाद क्या हुआ, एक मोटी परत बन गई और मोटी परत मुख्य भूमि से क्या हो गया, ऊंचाई में बन गई। तो जो ऊंचाई में बन गई वही क्या कहलाया, पठार कहलाया। इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं इसे, DECCAN PLATEAU बोलते हैं। और डेक्कन शब्द कहां से आया है, संस्कृत से। देखिए ये हमारी नर्मदा नदी है जो पश्चिम की ओर प्रवाहित होती है। नर्मदा नदी से सतपुड़ा श्रेणी से जैसे ही नीचे हैंगे तो ये एरिया हमारा क्या है, दक्षिण का पठार। ये एरिया क्या है हमारा, दक्षिण का पठार, जो कि एक त्रिभुजा आकार का है। और अगर हम बात करें तो देखिए आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, ओडिशा, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका से यह घिरा हुआ है। टोटल सात या आठ राज्यों से हमारा दक्षिण का पठार घिरा हुआ है और यह ऊंचाई वाला क्षेत्र है। तो इस तरह की कुछ ऊंचाई देखने को हमें मिलती है। और अगर आपके दिमाग आप, आपसे पूछ लिया जाए कि जो पठार है, ये पठार है, ये कौन से लावा से बना हुआ है, क्योंकि ज्वालामुखी के उद्गार से बना था, ज्वालामुखी के उद्गार से बना था, इतने एरिया में ज्वालामुखी का उद्गार हुआ। अब जरा जैसे यहां पे आप देखेंगे, यहां पे आप देखेंगे ये हमारे भारत का प्रायद्वीप क्षेत्र है। हमारे भारत का प्रायद्वीप क्षेत्र का मतलब क्या होता है, हमारे भारत का नीचे वाला जो क्षेत्र है। आप देखिए ये ये क्या है हमारा दक्षिण का पठार। और दक्षिण के पठार में उधर अरब सागर में जो तट रखती है, तट लगती है, वह हमारा क्या है, पश्चिमी घाट। और इधर बंगाली खाड़ी में जो बाउंड्री लग रही है उसको क्या बोलते हैं, पूर्वी घाट। तो इस वीडियो के माध्यम से आप ये देखिए कि हमारा कौन सा घाट सकरा है। ये देखिए साफ साफ देखने को मिल रहा है कि हमारा कौन सा घाट सकरा है, पश्चिमी घाट है ना। और हमारा पूर्वी घाट क्या है, चौड़ा है। और ये जो आपको भगवा कलर का दिख रहा है, ये ये बीजेपी नहीं है, ठीक है, इसको बीजेपी मत बोल दीजिएगा कि सर दक्षिण के पठार में भी बीजेपी का कब्जा हो गया, भगवा रंग। ये भैया हमारा पठार है और ये पठार किससे बना हुआ है, लावा से। ये जो DECCAN PLATEAU आप देख रहे हैं, महाराष्ट्र से कई करोड़ वर्ष पहले लगातार ज्वालामुखी का उद्गार हुआ। लगातार ज्वालामुखी का उद्गार होने की वजह से इतने क्षेत्र में पूरा का पूरा लावा बह गया और लावा बहने की वजह से परत दर परत दर परत जब लगातार ज्वालामुखी का उद्गार होता रहा तो परत दर परत बनती गई और इसमें जीव दबते गए और एक ऊंचाई मिलती गई। आज आपको बता दें 900 से 1200 मीटर ऊंचाई लगभग हमारे दक्षिण के पठार की है। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसमें देखते हैं ये हमारा पश्चिमी घाट है, ठीक है। लगभग कितनी लंबाई है पश्चिमी घाट की, 1600 किलोमीटर, गुजरात से लेके कहां तक है हमारा, तमिलनाडु तक, ठीक है। बहुत सारी नदियों का भी उद्गार होता है हमारे आ, <clears throat> दक्षिण के पठार से, और कई सारी वनस्पति है, सदाबहार हरे भरे वन यहाँ पे पाए जाते हैं। इसको भी आप पठारी क्षेत्र ही बोलेंगे। देखिए पठारी क्षेत्र में अगर थोड़ा बहुत ऊंचा वच मिला तो उसको पहाड़ की कैटेगरी नहीं देना है। आखिरकार दूर से देखने में वो कैसा लग रहा है, समतल क्षेत्र लग रहा है ना। जहां पर समतल क्षेत्र है वहां पे खेती भी की जाती है। इसको भी आप पठार की श्रेणी में ही बोलेंगे कि ये पहाड़ की श्रेणी है। कुछ इस तरीके से जमीन से ऊंचे ऊंचे पर्वत होते हैं। और देखिए आपको इसमें देखने को मिल रहा होगा कई परतें हैं, देखिए है ना, कई परत जैसे दिख रहा है, ऐसे लाइनें दिख रही होंगी। आप यहां भी देवांगना घाटी में जाएंगे तो जब कटी होगी तो उसमें कई लाइनिंग देखते हैं, और लाइनिंग का मतलब ही है कि उसमें कई बार क्या हुआ है, ज्वालामुखी का उद्गार। एक बार ज्वालामुखी का उद्गार हुआ तो चट्टाने बनी, फिर दोबारा उद्गार हुआ, फिर चट्टाने बनी, फिर उद्गार हुआ, फिर चट्टाने बनी, है ना। तो ये जो क्रम है ये कई बार चलता रहा है, और जितनी बार नई चट्टान नई परत बनी है उसके बाद जीवन ऊपर से स्टार्ट हुआ है, आगे चल के फिर से ज्वालामुखी का उद्गार हुआ तो जो जीवन था वो क्या हो गया, दब गया ना, दब गया ना, पेड़ पौधे दब गए।
हमारी धरती के नीचे लावा की कई सारी क्रियाएं होती रहती हैं, भूविवर्तनिक क्रियाएं, जिसके कारण नीचे का लावा बाहर निकलने की कोशिश करता है और ऊपर की जो भूपर्पटी होती है वो या तो एक दूसरे से दूर जाती है या आपस में क्या है, सिकुड़ती चली जाती है, जिससे पठारी क्षेत्र का निर्माण होता है। ये देखिए, ये हमारी जमीन है और ज्वालामुखी के कारण लावा ऊपर निकला और लावा ऊपर जहां तक फैलता जा रहा है वहां पर एक परत का निर्माण करेगा, करेगा कि नहीं करेगा? आप इसमें देखेंगे कि जो ये पहाड़ है, पहाड़ का जो रंग है वो किस तरीके से हो गया है और इसमें कई सारी परतें भी हैं। परतें का मतलब ही है कि इसमें एक बार में नहीं, कई बार में ज्वालामुखी का उद्गार हुआ है। तो कुछ इस तरीके से हमारा दक्षिण का पठार दिखता है। ये जो पर्वत है जिनका धीरे धीरे क्षरण हो चुका है, मुख्य भूमि से ऊंचाई में है। देखिए अभी इसमें थोड़ा सा आगे दिखाया जाएगा, सतपुड़ा श्रेणी से नीचे है कि जब लावा का उद्गार होता है तो किस प्रकार से जीवन उसमें दब जाता है। अब मेरे जब भी मैं जीवन का नाम ले रहा हूं, जीवन का मतलब जैसे वनस्पति हो गया और पेड़ पौधे हो गया और झाड़ जंगल हो गया, या उस समय जो जीव रहा होगा वो हो गया। इसका सबसे ज्यादा विस्तार कहां पे हुआ? दक्षिण में। हमारे दक्षिण के पठार का सबसे ज्यादा विस्तार कहां हुआ है? दक्षिण में हुआ है। और इधर पश्चिम की पूर्व की ओर जाए तो छोटा छोटा नागपुर के पठार में हुआ है। देखिए जैसे लावा का उद्गार हुआ तो जो उस समय जीव नीचे दब गए, ये देखिए जैसे लावा बह रहा है और जीव उसमें दब गए और दबने की वजह से उन्हीं जीवों का क्या बन गया? जीवाश्म बन गया। अब धरती ये थी, इसके ऊपर लावा की एक परत चढ़ गई। अब लावा की एक परत चढ़ गई तो अब बताइए जीवन कहां से होगा? ऊपर से होगा ना। और एक जीवन तो नीचे दबा है ना, उस पर लगातार क्या है, प्रेशर पड़ेगा, आगे चल के वह क्या बन जाएगा? जीवाश्म बन जाएगा। और अगर पेड़ पौधे दबे होंगे तो उसका आगे चल के क्या बन जाएगा? कोयला। यही कारण है कि दक्षिण के पठार में उत्तम क्वालिटी का कोयला पाया जाता है। आया आप लोगों को समझ में? कोई दिक्कत यहां पे? ठीक है, इसको बंद कर दीजिए।